बल में प्रस्तावित हवाई अड़े के निर्मान के विरोध में बल बचाओ किसान संखर्ष समीती ने शनिवार को रैली निकाली समीती ने उपमंडला धिकारी सुंदर नगर के माधियम से प्रधान मंत्री और मुख्य मंत्री को फिर ग्यापन भेजा इस अफसर पर समीती के ध्यक्ष हलीम अन्सारी ने कहा कि मिनी पंजाब के नाम से जाना जाने वाला बलकशेत्र एतिहासिक रूप से क्रिशिक शेत्र रहा है आजादी से पहले यहां जो जमीने थी वो राज़द वारस्थापित सामंतों के पास थी किसानों के लंबे संगर्ष के बाद जमीन पर किसानों का मालिका नहाख हुआ पहले पारंपरिक खेती की जाती थी लेकिन अब नकदी फसलें उगाई जा रही हैं जिसमें मुख्य सबजी उत्पादन है टमाटर उत्पादन में सोलन जिला के बाद हिमाचल में दूसरा नंबर बलका है हिमाचल किसान यूनियन के प्रदिशा ध्यक्ष परस राम ने कहा कि जो प्रस्तावित हवाई अड़ा है उससे लोग रोजगार विहीन हो जाएंगे जोड़ा जंगल सदियों पुराना है वह भी खत्म हो जाएगा इस जंगल में विभिन किस्म के बक्षी हजारों की तादाद में रहते हैं और विभिन किस्मों के जंगली जानवर भी रहते हैं हवाई अड़ा यदी बनता है तो पूरा पर्यावरन तहस नहस हो जाएगा समीती के सचिव नंदलाल वर्मा ने कहा है कि हाल ही में मुख्यमंत्री ने बयान के माध्यम से कहा है कि यदी बलक का किसान विरोध करता है तो हवाई अड़ा किसी दूसरे स्थान पर बनाएंगे हम मुख्यमंत्री के इस बयान का स्वागत करते हैं साथ ही अनुरोध करते हैं कि जो एक करोड रुपए सर्वे के लिए दिया गया है इस सर्वे को भी किसी दूसरी जगह ही करवाया जाए बल में नहीं अन्य था बलके किसानों पर हवाई अड़े के निर्मान का दबाव कर रहे हैं तो इस बावत अभी जो मुख्यमंत्री का एक ब्यान आया है कि अगर बलका किसान परुक्त करेगा तो हम किसी दूसरी जगह वाई एड़े को बनाएंगे हम उसका स्वागत करते हैं परन्तू हो यह रहा है कि अब उन्होंने एक क्रोड रुपया एयरपोर्ट अ तो हम यह कहते हैं कि जो सर्वे का काम है यह भी उस जगह करावाया जाए जो कही विकलप में कोई दूसरी जगह है चाहे वो जाओ है चाहे वो नंदगड का हिलाका है या फिर उदर गोगरधार वाड़े बोल रहे हैं तो कई ऐसा हिलाका जहां से कम से कम displacement हो इसका सर्वे तिवी हिमाचल वेब टीवी के लिए सुंदर नगर से जस्वीर सिंग की रिपोर्ट